हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आज हम कक्षा दो के विषय गणित की सप्ताह 22 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जिसका उपविषय है मेरे मज़ेदार दिन। तो आइए शुरू करते हैं। नीचे दी गई तालिका को देखें। ये बच्चों महीने हैं यहाँ पे और यहाँ पे दिन हैं। महीने क्या क्या हैं? जनवरी, जनवरी में इकतीस दिन होते हैं, फरवरी में अट्ठाईस और उनतीस दिन होते हैं, मार्च में इकतीस दिन, अप्रैल में तीस दिन, मई में इकतीस दिन, जून में तीस दिन, जुलाई में इकतीस दिन, अगस्त में इकतीस, सितंबर में तीस दिन, अक्टूबर में इकतीस दिन, नवंबर में तीस दिन, दिसंबर में इकतीस दिन। निम्न प्रश्नों के उत्तर दें। पहला है, वर्ष का पहला महीना कौन सा है? तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं हम, यहाँ पे कौन सा है? जनवरी। तो यहाँ लिखेंगे जनवरी। दूसरा है, वर्ष का आखिरी महीना कौन सा है? तो यहाँ पे कौन सा है? दिसंबर। तो यहाँ लिखेंगे हम दिसंबर। तुम्हारा जन्मदिन कौन से महीने में आता है? तो अपने अपने जन्मदिन जो भी आता होगा आपका जिस महीने में, आप यहाँ पे लिखेंगे, जैसे नवंबर लिखा है यहाँ पे। नेक्स्ट है, मार्च के बाद कौन सा महीना आता है? तो यहाँ पे देखेंगे, देखो बच्चों मार्च ये रहा, मार्च के बाद क्या है? अप्रैल। तो यहाँ लिखेंगे अप्रैल। नेक्स्ट है, बारिश कौन कौन से महीने में होती है? तो बारिश कौन कौन से में होती है? जुलाई और अगस्त में। नेक्स्ट है, निम्न फल व सब्जियां जिन महीनों में आसानी से मिलती हैं उसके खाने में सही का निशान लगाएं। तो बच्चों यहाँ पे सब्जियां दी गई हैं, हमें बताना है कि वो मई जून में आसानी से मिलती हैं या जनवरी फरवरी में। तो पहली है गाजर। तो गाजर हमें कब मिलती है? जनवरी फरवरी में आसानी से मिलती है। ऐसे ही तरबूज, तरबूज तो गर्मियों में मिलता है, तो गर्मी कब होती है? मई जून में। तो यहाँ पे मई जून में आसानी से मिलती है। ऐसे ही संतरा, संतरा कब मिलता है? जनवरी फरवरी में। नेक्स्ट है आम। तो आम भी गर्मियों में मिलता है, तो यहाँ पे क्या करेंगे? मई जून में टिक लगाएंगे हम। ऐसे ही सलजम, सलजम मिलती है जनवरी फरवरी में, तो यहाँ पे टिक लगाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न प्रश्नों के उत्तर के लिए हाँ या नहीं के लिए सही का निशान लगाइए। तो पहला है, फरवरी का महीना सबसे छोटा होता है। तो अभी देखा था हमने अट्ठाईस और उनतीस का होता है, तो ये तो बात सही है, सबसे छोटा होता है, तो यहाँ पे लगाएंगे। नवंबर के महीने में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो नवंबर के महीने में जैसे अभी चल रहा है तो अभी तो ठंड पड़ रही है, तो गर्मी तो होती ही नहीं है, तो यहाँ पे नहीं पे लगाएंगे निशान। स्वतंत्रता दिवस अगस्त के महीने में आता है। तो बच्चों हमें पता है कि पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, तो हम किस पे लगाएंगे? हाँ पे निशान लगाएंगे।
दीपावली का त्यौहार जनवरी के महीने में मनाया जाता है, तो बच्चों ये तो गलत है। अभी दीपावली आने वाली है तो यहाँ पे किस पे लगाएंगे हम? नहीं पे। ऐसी अगला है, दिसंबर साल का आखिरी महीना होता है, तो अभी हमने देखा था दिसंबर तो आखिरी महीना होता है, तो यहाँ पे लगाएंगे हाँ पर। साल के सभी महीने एक जैसे होते हैं, तो बच्चों ये भी गलत है। कोई तीस दिन का होता है, कोई इकतीस दिन का होता है, किसी में ठंड होती है, किसी में गर्मी होती है, तो ये तो गलत है, तो नहीं पे लगाएंगे। अगला है, जून के महीने में हमारे स्कूल में छुट्टियां होती हैं, तो बच्चों अप्रैल, मई और जून में तो छुट्टियां हो जाती हैं, पर ये जून में तो खुलने शुरू हो जाते हैं, तो अप्रैल और मई में छुट्टियां होती हैं, तो यहाँ पे लगाएंगे नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्योहारों का उनके मनाए जाने वाले महीनों के साथ मिलान करें। तो अब बच्चों ये कौन सा है? रक्षाबंधन। रक्षाबंधन कब आता है? अगस्त में, तो यहाँ पे मिलान करेंगे। दीपावली जैसे अभी आने वाली है तो किस में आएगी? अक्टूबर नवंबर, अभी नवंबर में है तो यहाँ पे मिलान करेंगे। उसके बाद है गणतंत्र दिवस, तो गणतंत्र दिवस कब मनाते हैं हम? छब्बीस जनवरी, तो जनवरी में मनाते हैं, तो यहाँ पे निशान लगाएंगे। क्रिसमस, क्रिसमस आता है पच्चीस दिसंबर का, तो हम किस पे लगाएंगे? पच्चीस दिसंबर, मतलब दिसंबर के महीने में से मिलान करेंगे। ऐसे ही गांधी जयंती, तो गांधी जयंती कब आती है? दो अक्टूबर को, तो हम किस महीने से लगाएंगे? अक्टूबर से। बच्चों आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.